प्रिय बच्चों, आपके कक्षा तीन, पाठ एक का शीर्षक का नाम प्रार्थना है। इस कविता का पहला पद, वह शक्ति हमें से लेकर सफल बना जाए तक है। इस प्रकार इस पद का अर्थ है कि इस पंक्ति में कवि ईश्वर से प्रार्थना की है कि हे प्रभु, हमें ऐसी शक्ति दो जिससे दूसरों की सेवा परोपकार में, अर्थात दूसरों की भलाई में, उपकार में अपना जीवन सफल बना सकूँ। इस कविता का दूसरा पद, हम दीन दुखी से लेकर खुद तर जाएँ तक है। इस पंक्ति में दीन का अर्थ ये दो दीर्घ ईकार और छोटी नौ दीन का अर्थ गरीब होता है। इस पंक्ति का अर्थ इस प्रकार है कि इस पंक्ति में कवि प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, हमें भूले भटकों का मार्गदर्शक यानी रास्ता दिखाने वाला और गरीब दुखियों का सेवक बना दे, जिससे उनके दुख को दूर कर सकूँ, अर्थात उनके कष्ट को हर सकूँ। उसके बाद इस कविता का तीसरा पद इस प्रकार है, छल दंभ द्वेष से लेकर सुधा रस बरसाएँ तक। इस पद का अर्थ इस प्रकार है कि इस पंक्ति में कवि प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, हमारे मन में छल, द्वेष, अन्याय, झूठ आदि बुराइयाँ उत्पन्न न हो और हमारा जीवन शुद्ध और साधारण हो, अर्थात सरल हो। इसके बाद इस कविता का सबसे अंतिम पद इस प्रकार है कि निज आन मान से लेकर उसी पर हो जाएँ। इस पंक्ति का अर्थ इस प्रकार है कि इस पंक्ति में कवि प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, हमें अपने गौरव, सम्मान, मर्यादा का हमेशा ध्यान और अभिमान रहे। अपने देश और धर्म के लिए हमारा जीवन बलिदान हो, अर्थात हमारा सर्वस्व अपने देश के लिए न्यौछावर कर सकें, देश और धर्म के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर सकें। तो प्यारे स्टूडेंट, इसमें जो भी कठिन वर्ड आए हैं, इस कविता में जो भी कठिन वर्ड आए हैं, उसका पाठ्य पुस्तक की सहायता से उस कठिन वर्ड का यानी उस कठिन शब्दों का अर्थ याद करें।